अभी कुछ दिन पहले वीवो ने खबर दी थी कि वो 23 मार्च को अपना नया स्मार्टफोन वीवो V9 भारत में लॉंच करने वाली है हालकि हाली में इस फोन का रिटेल बॉक्स लीक हुआ था और अब इस फोन के स्पेसिफिकेशन पूरी तरह से कंपनी की वेबसाइट पर लेस्ट हो चुक है जिनने देखका लगता है कि इस बार ये फोन थोड़ा दमदार साबित हो सकता है पर एनिवे आईए देखते हैं कि क्या है इस फोन में खास और उसके बाद मैं आपको Vivo V9 को लेकर अपने कुछ ऑपिनिन्स बताऊंगा अब सबसे पहले इस फोन के डिजाइन और डिस्प्ले की बात करें लेकिन इस फोन का जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है वो इसका इस बार डिस्प्ले हो सकता है जी हाँ माना जा रहा है कि इसमें आपको 6.3 इंच का फूल HD प्लस रेजोलूशन वाला आइफोन 10 जैसे नौच डिस्प्ले मिल सकता है जो की मिनिमम बेजल के साथ आएगा इसके लावा अगर हम इसके इंटर्नल स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे तो अगर हम लीग्ड स्पेसिफिकेशन को देखें तो उस साबसे इस फोन में आपको स्नाप्टकन 626 जिपसेट, 4GB की रैम और 64GB इंटर्नल स्पेसिफिकेशन को मिल सकती है जिसको आप एक्स्पैंड भी कर सकते हैं यहाँ पर आप उतादू कि इसमें आपको डेडिकेट मेमरी काड़ स्लोट मिल सकता है वहीं अगर हम कैमरा सेगमेंट की बात करें तो जो लिक स्पेसिफिकेशन है उसके अनुसार इसमें आपको 16MP प्लस 5MP का डूल रेर सेंसर और 24MP फ्रेंट सेंसर देखने को मिल सकता है जो कि यह दोनों ही सेंसर में आपको F2.0 और परचम मिलेगा तो हाना कि इसकी कीमत के बारे में अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई लेकिन माना जा रहा है कि शायद ये फोन 20-25,000 के बीच लाउंच हो सकता है और क्योंकि 23 मार्च को ये फोन इंडिया में पेश किया जाएगा तो उसके 5-6 दिन माद इसकी availability भी शुरू हो जाएगी अगर इस फोन को लेकर आप मेरे opinion बुचेंगे तो यहाँ पर मैं कहूंगा कि अगर ये 20,000 पे तक लाउंच हुआ तो ये offline segment के हिसाब से एकदम सही phone है हाना कि यहाँ पर मैं आपको बिदा दूँ कि इसका processor थोड़ा सा पुराना है और आपको RAM भी थोड़ी कम लगेगी लेकिन अगर इसके दूसरे specifications लेखे जाएगे तो वो इस price के साब से offline segment में जायज है जी हाँ इसका camera हो, display हो, इसका software हो या dedicated memory card slot हो ये तीनों ही चीजें आपको ज़रूर पसंद आएगी और offline जो buyers हैं उनके लिए एकदम सही साबित हो सकता है पर anyway, आपकी क्या राया है इस phone को लेके प्लीज आपो मेरे comment box में लिखे और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please इसे like करें, share करें और हमाया चैनल को subscribe करना बिल्कुल न भूलें Until then, this is Keshav Khaira signing off